डेटाबेस में बनाए गए टेबल्स में वैल्यूज़ किस तरह से इंसर्ट करते हैं, रिकॉर्ड ऐड करने का तरीका, रिकॉर्ड डिलीट करने का तरीका, कॉलम्स या फील्ड्स को ऐड या डिलीट करने का तरीका जानिए इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel Learning with Anosha. उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, मैंने Microsoft Access की प्रैक्टिकल सीरीज़ की वीडियोस बनाना स्टार्ट की हैं और आज उस सिलसिले की तीसरी वीडियो है। इससे पहले दो वीडियोस में इंस्टॉलेशन ऑफ Microsoft Access और डेटाबेस और टेबल्स क्रिएट करना मैं बता चुकी हूँ। तो आज मैं फर्दर कंटिन्यू करूँगी और रिकॉर्ड्स ऐड करके डिलीट करके आपको दिखाऊँगी प्रैक्टिकली। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैंने अपनी डेटाबेस ओपन करनी है Microsoft Access की। तो मैं यहाँ पे सर्च में लिख लेती हूँ एक्सेस, तो मेरे पास एक्सेस दो हज़ार तेरह सर्च हो जाएगा। यहाँ पे टॉप पे आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना है आप लोगों ने भी इसी तरह से, क्योंकि डेफिनेटली आपने पहले डेटाबेस क्रिएट की होगी और उसे दोबारा से ओपन करना होगा। यहाँ देखिए साइड पे रीसेंट डेटाबेसेस में आ, मेरी वो डेटाबेस आ रही है कॉलेज टी बी वन के नाम से, जो मैंने लास्ट टाइम क्रिएट की थी। तो इस पर ही क्लिक कर देते हैं और इसी में चेंजिंग करते हैं। तो इस पर क्लिक किया, इसको मैक्सिमाइज़ कर देते हैं इस बटन से। ये देखिए स्टूडेंट का टेबल जो मैंने लास्ट टाइम बनाया था वो यहाँ मौजूद है। तो जनाब यहाँ पे स्टूडेंट की टेबल में मैंने वैल्यूज़ इनपुट करवानी है। ये इसका फ़िलहाल जो आपको व्यू नज़र आ रहा है इसे डेटा शीट व्यू कहते हैं। ठीक है, टेबल्स के दो व्यूज़ होते हैं, ये देखें आपको नज़र आ रहे होंगे व्यूज़। एक डेटा शीट व्यू, इस वक्त डेटा शीट व्यू सिलेक्टेड है, और एक डिज़ाइन व्यू। जो साथ साथ छोटी छोटी बातें बता रही हूँ ये नोट करते जाएँ, क्योंकि ये प्रैक्टिकल में जब वाइवा के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तब आपके लिए इन्फॉर्मेशन हेल्प करेगी। अच्छा, तो हमें अब डेटा इंसर्ट करना है, रिकॉर्ड इंसर्ट करना है। हमने सिंपल क्या करना है, वैल्यूज़ इंसर्ट कर देनी। फॉर एग्जांपल स्टूडेंट है, रोल नंबर उसका इलेवन है, उसका नाम एंटर कर दिया हमने, स्टूडेंट का कोई भी नाम टाइप कर दिया। फिर उसके बाद आपने डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करनी है, जिसके लिए कैलेंडर दिया होगा। आपने यहाँ से अपनी जो भी स्पेसिफिक डेट है, डेट ऑफ बर्थ, वो सिलेक्ट कर लेनी है। अगर ईयर आपने चेंज करना है तो उसको भी आप इस तरह से ईयर को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद मार्क्स है, बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो आ रहा है। जो नंबर होता है उसकी बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू इन्होंने सेट की होती है ज़ीरो। तो मार्क्स आप कुछ भी स्टूडेंट के फॉर एग्जांपल हंड्रेड में से हैं तो कोई भी मार्क्स आप उसे एलोकेट कर सकते हैं। उसके टीचर का आईडी, जो टीचर उसे पढ़ा रहे हैं, for example teacher number one. तो ये एक रिकॉर्ड एंटर हो गया है। ठीक है, अगर मैं दूसरा रिकॉर्ड एंटर करती हूँ यहाँ, ठीक है, और मैं यहाँ पे रिकॉर्ड में स्टूडेंट की जो प्राइमरी की है वो एंटर नहीं करती। ठीक है, यानी मैं कर लेती हूँ, मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देती हूँ। अब जैसे ही मैं नेक्स्ट पे क्लिक करना चाहती हूँ ना, मैं कर्सर को मूव करना चाहती हूँ, ठीक है, कि मैं नेक्स्ट वैल्यू स्टूडेंट का नेम एंटर कर दूँ, तो मुझे यहाँ पे एरर शो हो रहा है, you must enter a value in the student roll number. ठीक है, जैसे ही मैं इसको ब्लैंक छोड़ती हूँ और किसी और फील्ड पे क्लिक करती हूँ, कहते हैं नहीं पहले इसको फिल करें। तो इसकी रीज़न क्या है, इसको पहले फिल क्यों करना है, क्योंकि ये पीछे बैक एंड पे मैंने प्राइमरी की सेट की हुई है।
और प्राइमरी की में वैल्यूज़ नल नहीं होती, आपको मस्ट वैल्यू एंटर करनी पड़ेगी। तो इसमें मस्ट वैल्यू एंटर करनी है, फिर ये एरर नहीं देगा। इसके अलावा मैं सारी बाकी फील्ड छोड़ दूँ, कोई मसला नहीं है, किसी पे एरर नहीं देगा। देखें मैं एक और रिकॉर्ड एंटर कर दूँ, ब्लैंक रिकॉर्ड कर दूँ, कोई एरर नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही मैं इसको ब्लैंक छोड़ूंगी ना फर्स्ट वाले को, उसी वक्त एरर आ जाएगा। तो दो रिकॉर्ड और एंटर कर देते हैं यहाँ पे। आप इसको इस डायरेक्ट भी कर सकते हैं, जैसे इस तरह से eight nine and something like, इस तरह से भी डायरेक्ट भी आप इसको एंटर कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं आप कैलेंडर में से सिलेक्ट करें, आप कैलेंडर में से भी सिलेक्ट कर सकते हैं डेट को अकॉर्डिंगली, और इस तरह से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अच्छा, ये जो है ना, इसको एक दो तीन तरीके और भी हैं इनपुट करने के। इसमें डाटा इनपुट मार्क्स यूज़ होता है, एक तरीका उसका इनपुट मार्क्स भी है, वो अपनी नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगी कि इनपुट मार्क्स कैसे अप्लाई करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे फॉर एग्जांपल मार्क्स हंड्रेड में से हैं तो मैं यहाँ पे सिक्सटी मार्क्स दे देती हूँ। अच्छा, हंड्रेड में से ऐसा हो जा हो सकता है ना कि यूज़र टू हंड्रेड कर दे एंटर, तो उस सिचुएशन के लिए हम लोग वैलिडेशन रूल्स लगाते हैं कि हम बाउंड कर देते हैं यूज़र को कि अगर वो इससे ज़्यादा हंड्रेड से ज़्यादा एंटर करेगा तो एरर आ जाएगा, इस तरह की। यानी हम लोग जो वैल्यूज़ इनपुट कर सकते हैं ना यूज़र, उस पर रिस्ट्रिक्शंस लगा देते हैं, उसे कहते हैं वैलिडेशन रूल। ये भी मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊँगी। तो फ़िलहाल हम इसको नाइन्टी नाइन मार्क्स देते हैं। Teacher I D, teacher I D इसका भी वन है और इसके टीचर का I D to है। यानी ये सिर्फ और सिर्फ आपको रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से ये डाटा एंटर करना है। फॉर एग्जांपल आपको जो टेबल पेपर में आएगा ना कि आपने ये वाला टेबल बनाना है, उसी नाम से आपने टेबल क्रिएट करना है, डेटाबेस का नाम भी दिया होगा, आपने उसी नाम से डेटाबेस क्रिएट करनी है और कॉलम्स के नाम इवन इसके अंदर डेटा के एंटर करना है, ये सब इंस्ट्रक्शंस आपको दी होंगी। अभी तो फ़िलहाल मैं इमेजिनरी कर रही हूँ ना कि अभी फ़िलहाल समझे कि अभी मैं प्रैक्टिकल का पास पेपर कोई सॉल्व नहीं करी। जैसे मैं प्रैक्टिकल का पास पेपर सॉल्व करूँगी ना, फिर मैं आपको वही पास पेपर्स की वैल्यूज़ इनपुट करके दिखाऊँगी। तो अभी सिर्फ और सिर्फ आपको तरीका बता रही हूँ कि किस तरह से करना है। तो ये हमने तीन रिकॉर्ड एंटर कर दिए इसके अंदर, ठीक है। तो आपने जब रिकॉर्ड एंटर करने हैं या कॉलम्स वगैरह बनाने हैं तो आपने स्पेसिफिकली इस बात का ख्याल रखना है कि आप पेपर में कौन सा टेबल गिवन है, उसके कितने कॉलम्स होने हैं, कॉलम्स की डाटा टाइप्स क्या होनी है, सारा कुछ आप लोगों ने पेपर में जो भी गिवन होगा उस हिसाब से ही करना है, ठीक है। अच्छा, अगर इसका रिकॉर्ड को डिलीट करना है तो आपने क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है रो पे, ठीक है, ये साइड पे, और इस पर राइट क्लिक करना है तो आपके पास डिलीट रिकॉर्ड की ऑप्शन आ जाएगी, आप रिकॉर्ड डिलीट कर सकते हैं। ये देखें रिकॉर्ड डिलीट हो गया। डायलॉग आ रहा है you are about to delete one record, yes, ठीक है, येस, तो डिलीट हो गया रिकॉर्ड, ठीक है। अब मैं एक रिकॉर्ड एंटर करती हूँ जिसका मैं ट्वेल्व, ऊपर देखें ट्वेल्व में यूज़ किया और मैंने रोल नंबर दोबारा ट्वेल्व यूज़ कर लेती हूँ, ठीक है। अब देखिएगा इसको क्या होता है, ठीक है। मैं पूरा रिकॉर्ड एंटर करती हूँ, फ़हद, ठीक है, इसकी इसकी डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देते हैं, सही है फ़हद की, और इसके मार्क्स एंटर कर देते हैं, इसके टीचर का आईडी एंटर कर देते हैं। अब देखें जैसे ही मैंने एंटर किया ना ताकि ये रिकॉर्ड सेव हो जाए, वैसे ही एरर आ गया। क्या एरर आया? The changes you requested to the table were not successful. ये जो चेंज आप करने जा रहे हैं सक्सेसफुल नहीं है। क्यों? They would create duplicate values in the index primary key और रिलेशनशिप। वो कह रहे हैं ये तो डुप्लीकेट वैल्यू आप कर रहे हैं, प्राइमरी की में तो डुप्लीकेट वैल्यूज हो ही नहीं सकती। तो इसलिए ये डुप्लीकेट वैल्यू जो मैंने की है रोल नंबर, ये प्राइमरी की की प्रॉपर्टी है कि मैं बाकी सब कुछ डुप्लीकेट कर सकती हूँ लेकिन प्राइमरी की के अंदर वैल्यूज़ को डुप्लीकेट नहीं कर सकती। तो मैं इसको रोल नंबर थर्टीन कहूँगी, फिर अब कोई एरर नहीं आएगा, अब फाइन, अब सब कुछ फाइन है, सेव कर लो इसको, कोई मसला नहीं। तो ये हमने रिकॉर्ड इंसर्ट करने का देख लिया। अब अगर एग्जामिनर आपको कहता है कि भाई कॉलम इंसर्ट करके दिखाएं, आप कैसे कॉलम इंसर्ट करेंगे, या वाइवा में पूछ लेता है कि टेबल में कॉलम किस तरह से इंसर्ट किए जा सकते हैं। तो देखिए उसके दो तरीके हैं। एक तो डायरेक्ट आप ये क्लिक टू ऐड का ऑप्शन है ना, इस पर डायरेक्ट क्लिक करें, ठीक है, डेटा टाइप सिलेक्ट करें कौन सी रखनी है। फॉर एग्जांपल मैंने एड्रेस देना है तो मैं टेक्स्ट रख देती हूँ, ठीक है, ठीक है। फील्ड, अब देखिए साथ ही फील्ड वन आ गया, यहाँ पे आपने लिख देना है कि आपने कौन सा कॉलम क्रिएट करना है, ठीक है। एक ये तरीका है कि आपको ये यहाँ पे मतलब क्लिक करना है, क्लिक टू ऐड वाली जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है, डाटा टाइप देनी है और साथ ही आपको वो नाम लिखने की भी, कॉलम का नाम देने की भी ऑप्शन दे देगा, आप कॉलम का नाम दें। इसके अंदर अगर आपने वैल्यूज़ इनपुट करनी है तो वैल्यूज़ इनपुट कर दें। फॉर एग्जांपल लाहौर, ठीक है, एड्रेस में मैं फ़िलहाल यही कर रही हूँ, ठीक है, कराची, इसी तरह से एक और वैल्यू लाहौर, ठीक है। तो ये तीन वैल्यूज़ मैंने इनपुट कर दी। तो इस तरह से आप एक नया कॉलम क्रिएट कर सकते हैं। एक तरीका तो नए कॉलम क्रिएट करने का ये है। दूसरा तरीका क्या है, आप डिज़ाइन इसको पहले सेव कर देते हैं, कंट्रोल एस। देखें आप ना जहाँ पे भी जाएंगे ना प्रैक्टिकल देने, कंट्रोल एस ज़रूर करना है आपने। आपका आपने एक एक्शन परफॉर्म किया, कंट्रोल एस कीजिएगा, क्योंकि आपको कोई ये नहीं सुनेगा कि आप लोगों ने सेव नहीं किया, लाइट चली गई, कंप्यूटर का कुछ इशू हो गया, कुछ भी हो गया। तो अगर आपने कंट्रोल एस किया होगा ना साथ साथ, तो आपका डेटा सेव रहेगा। तो आखिरी टाइम पे परेशानी से बचने के लिए I T के स्टूडेंट्स ना अपने अपनी ये समझ लें आदत बना लें कि जब भी कोई एक्शन परफॉर्म करें, जब भी कुछ कोड लिखें, कुछ भी करें, कंट्रोल एस साथ ही कर दें। कंट्रोल एस करती रहती हूँ मैं साथ साथ। अच्छा, तो आपने डिज़ाइन व्यू में जाना है, ठीक है, ये डिज़ाइन व्यू की ऑप्शन है, डिज़ाइन व्यू, ठीक है, क्लिक करके डिज़ाइन व्यू में चले गए। अब यहाँ पे भी आप कॉलम एंटर कर सकते हैं, ये पहले कॉलम्स कुछ एंटर हैं, अब यहाँ पे भी एक नया कॉलम एंटर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कर लेते हैं ईमेल एड्रेस का, ठीक है, और इसको भी टेक्स्ट कर देते हैं। तो ये ईमेल एड्रेस, अब इसको मैं वापस जाती हूँ, ठीक है, और ईमेल का साइज़ भी हम स्पेसिफाई कर देते हैं कि इसका जो साइज़ है ईमेल का, फॉर एग्जांपल ये फोर्टी या फिफ्टी फिफ्टी कैरेक्टर्स से ज़्यादा इसके अंदर वैल्यूज़ ना आ सकें। अच्छा देखो मैं साइज़ करती हूँ थ्री, फॉर एग्जांपल मैं ईमेल का साइज़ ना थ्री कर देती हूँ, तो आप लोग देखना कि इसके अंदर थ्री से ज़्यादा कैरेक्टर एंटर ही नहीं कर सकेंगे। डाटा शीट व्यू में वापस जाते हैं, वो कहते हैं you must save, okay save कर देते हैं। वो कह रहा है some data may be lost, okay, क्योंकि हमने एक कॉलम ऐड किया है तो वो कहते हैं कुछ डाटा लॉस ना हो जाए या कुछ वैलिडेशन का इशू ना आ जाए, कंटिन्यू एनीवे, यानी कंटिन्यू कर दें। अच्छा अब देखिएगा कि ईमेल के अंदर मैं वैल्यू एंटर कर रही हूँ वाई ई एस, ठीक है। अब मैं कुछ भी टाइप कर रही हूँ, मैं यहाँ पे कीबोर्ड पे बटन प्रेस किए जा रही हूँ, लेकिन वो तीन वैल्यू से ज़्यादा नहीं एक्सेप्ट कर रहा। आप भी चेक करके देखिएगा, ये प्रैक्टिस करके देखिएगा कि आपको ये अगर एग्जामिनर कहते हैं ना कि आपने ऐसे करना है कि आपके कॉलम में सिर्फ एक ही करेक्टर आ सके या पांच करेक्टर आ सके या दस आ सकें, तो आपने वो साइज़ को सेट कर देना है। तो आप फिर जितनी भी वैल्यू एंटर करना चाहेंगे ना, सिर्फ वो तीन ही एक्सेप्ट करेगा, उससे ज़्यादा आप एंटर नहीं कर सकते। तो उसको मैं चेंज करती हूँ, ये तो सिर्फ आपको समझाने के लिए किया था। डिज़ाइन व्यू में जाते हैं और इसको वापस कर देते हैं, इसको कोई मतलब हंड्रेड तक दे देते हैं साइज़ के, वो हंड्रेड तक एक्सेप्ट कर ले, ठीक है। तो वापस जाते हैं तो वो कहेगा सेव करें, ठीक है, तो सेव कर देते हैं जनाब, सेव कर दिया। अब इसके अंदर ईमेल एड्रेस भी आप एंटर कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपने कोई भी ईमेल आईडी अगर एंटर करना है, आप इस तरह से करनी, यानी मैंने आपको बताया कि दोनों तरीक़ों से आप कॉलम्स को जनरेट कर सकते हैं। एक एक कॉलम को क्रिएट करने का क्या तरीका है कि आप डायरेक्ट डेटा शीट व्यू में ही रहें, ठीक है, आप डेटा शीट व्यू से मूव मत करें, सिर्फ और सिर्फ इस पर क्लिक करें और डेटा टाइप दें और नाम दें और कॉलम क्रिएट हो गया। दूसरा तरीका ये है कि डिज़ाइन व्यू में जाएं और वहाँ पे जाके फील्ड का नेम दे दें। अच्छा, आप ये देखें, इनको रीसाइज़ भी कर सकते हैं आप, अगर आपका डेटा इस तरह से है ना, ज़्यादा है, मतलब उसकी लेंथ ज़्यादा है डेटा की, तो आप इसको इस तरह से रीसाइज़ कर सकते हैं। आप इस सेंटर में रखेंगे कर्सर को, ठीक है, तो ये प्लस का साइन आ जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे और ड्रैग करेंगे तो ये आप जितना मर्जी साइज़ बढ़ा लें या कम कर लें, ठीक है। जो कॉलम्स के सेंटर है उसमें रखना है कर्सर को, क्लिक कर देना है और ड्रैग कर लेना है, तो ये आपका साइज़ भी रिसाइज़ हो जाएगा। तो आप इस तरह से साइज़ भी चेंज कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से अब इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में फिर इनपुट मार्क्स और वैलिडेशन रूल का बताऊंगी। अपना बहुत ख्याल रखें। ये तीसरी वीडियो है, बाकी दो वीडियोस के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहाँ से जाके बाकी दो वीडियोस देख सकते हैं, इसकी प्रैक्टिस करें। इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अपना बहुत ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।